इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Vitacover -5G Tablet एक पूरक है जिसमें यूबिडिकेरेनोन यानी कि C O Q दस, methylcobalamin, folic acid, vitamin B एक, विटामिन बी छः और विटामिन ई पचास प्रतिशत जैसे प्रमुख तत्व शामिल हैं। मिथाइलकोबालामिन और अन्य बी विटामिन तंत्रिका स्वास्थ्य और लाल रक्त कोशिका निर्माण में योगदान करते हैं। फोलिक एसिड कोशिका वृद्धि और विकास में भूमिका निभाता है। विटामिन ई एंटीऑक्सीडेंट सुरक्षा प्रदान करता है। ये सामग्रियां समग्र स्वास्थ्य और कल्याण के लिए विभिन्न लाभ प्रदान करती हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यूबिडकेनोन यानी कि कोएंजाइम क्यू दस एक एंटीऑक्सीडेंट है जो कोशिकाओं में ऊर्जा उत्पन्न करता है और एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है जो हृदय स्वास्थ्य का समर्थन कर सकता है और समग्र ऊर्जा स्तर को बनाए रख सकता है। दो, मिथाइलकोबालामिन विटामिन बी बारह का सक्रिय रूप है जो लाल रक्त कोशिका निर्माण और थकान को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तीन, फोलिक एसिड विटामिन बी नौ का एक रूप है जो कोशिका वृद्धि और विभाजन के लिए महत्वपूर्ण है, विशेष रूप से गर्भावस्था और शैशवावस्था जैसी तीव्र वृद्धि की अवधि के दौरान महत्वपूर्ण है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।